Good afternoon student, class start हो गया है ना। छात्रावास अधीक्षक भर्ती, सब इंस्पेक्टर और एडीओ छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान से पंद्रह या बीस नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आगामी एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। ओके, चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। जब तक मैं लिंक शेयर कर रहा हूँ तब तक वीडियो को लाइक और शेयर करके रख लीजिएगा, ठीक है। आज का पहला प्रश्न है, गट्ठासिल्ली सत्याग्रह के नेता थे, ठीक है। तो गट्ठासिल्ली सत्याग्रह के नेता कौन थे, चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। The leader of Gatthasilli Satyagraha was, okay. इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए है श्री मेघावाले, ऑप्शन बी है श्री जगताप, ऑप्शन सी है श्री मेघावाले और श्री जगताप, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर सी होगा, श्री मेघावाले और श्री जगताप, ठीक है, दोनों हैं जो कि गट्ठासिल्ली सत्याग्रह के नेता थे। ओके, क्लास में जुड़ गए हैं तो वीडियो को शेयर जरूर करें। जितने भी बच्चे जुड़ चुके हैं वीडियो को लाइक करें, है ना। जो बच्चे वीडियो को लाइक करेंगे उसी के पास नोटिफिकेशन भेजा जाएगा, ठीक है। और जितने बच्चे सब्सक्राइब करेंगे उसको कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। जो बच्चे सब्सक्राइब करेंगे वही कमेंट कर सकते हैं इस वीडियो पर, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन है आपका, सूरत कांग्रेस 1907 में छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व किसने किया था, ठीक है। ये एग्जाम में आता है ना बार बार, छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान का क्वेश्चन पेपर है। जितने भी तैयारी कर रहे हैं, छात्रावास अधीक्षक, सब इंस्पेक्टर भर्ती, एडीओ या फिर अमीन पटवारी, ये जितने भी एग्जाम आने वाले हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। Who who represented Chhattisgarh in Surat Congress 1907, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन ए होगा, पंडित सुंदरलाल शर्मा, ठीक है। पंडित सुंदरलाल शर्मा जी ने सूरत कांग्रेस अधिवेशन में 1907 में छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व किया था, ठीक है। नोट कर लीजिएगा ना कॉपी में। देखिए एग्जामिनर कैसे प्रश्न पूछ सकता है, इसलिए मैं आपको नोट्स बनाने के लिए बोल रहा हूँ बार बार। फिर भी ये मत कहना कि सर क्लास में अटेंड नहीं किए। जो भी डाउट होता है आप व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर सकते हैं, ठीक है। जो भी आपको कमेंट होगा डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दिया गया है, व्हाट्सएप ग्रुप में जाके ज्वाइन कर सकते हैं और जो भी डाउट होगा क्वेश्चन में आप कमेंट कर सकते हैं। एग्जामिनर घुमा घुमा कर प्रश्न पूछ सकता है, कैसे भी प्रश्न पूछ सकता है, आपको क्लियर करना है एग्जाम, ठीक है। देखिए सूरत अधिवेशन, यहाँ पर जो कांग्रेस के बाद अधिवेशन आएगा है, सूरत कांग्रेस अधिवेशन 1907 में छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व पंडित सुंदरलाल शर्मा ने किया है। इसका आंसर ए हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि आंतरिक अशांति के कारण किस वर्ष राष्ट्रीय आपातकाल लागू किया गया? देखिए आंतरिक अशांति के कारण किस वर्ष राष्ट्रीय आपातकाल लागू किया गया है, तो चलिए इसका आंसर बताइए। इन विच वर्ष national emergency was imposed due to international unrest, ठीक है, यानी कि आपातकाल लागू कब किया गया है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा 1975, ठीक है, 1975 में आंतरिक अशांति के कारण आपातकाल लागू किया गया है, ठीक है, नेशनल राष्ट्रीय आपातकाल लागू किया गया है 1975 में, ठीक है, नोट कर लीजिएगा कॉपी में। इसके बाद भारत का संविधान, ठीक है, भारत का सामान्य ज्ञान से क्वेश्चन है ये। संविधान के किस अनुच्छेद में संसद को संविधान में संशोधन करने का अधिकार प्रदान किया गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान प्लस भारत का सामान्य ज्ञान, यानी कि दोनों ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा। आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है ना, ज्वाइन करिएगा। ओके, देखिए which article of the constitution empowered the parliament to amend the constitution, यानी कि संविधान के किस अनुच्छेद में संसद को संविधान संशोधन करने का अधिकार प्राप्त है, तो ये भाग 20 में, ठीक है, कॉपी में नोट कर लीजिएगा, भाग 20 में अनुच्छेद 368 ऑप्शन बी हो जाएगा, इसको नोट कर लीजिएगा ना। अनुच्छेद 368 अगर भाग पूछा जाए तो आपको कौन सा भाग लिखेंगे, 20, यानी कि भाग 20 में है यह अनुच्छेद 368, जो कि संविधान का अनुच्छेद संशोधन करने का अधिकार प्रदान किया गया है। अगर प्रश्न में पूछे कि कहाँ से लिया गया है यह संविधान संशोधन, तो आप बताएंगे दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। कॉपी में नोट कर लीजिएगा प्लीज़ इसको, दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। काफ़ी एग्जाम आने की संभावना हो सकती है, ठीक है। जो तैयारी कर रहे हैं बिल्कुल वीडियो को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, लेटेस्ट टाइम पर लेटेस्ट वीडियो अपलोड कर दी जाती है। तो जितने बच्चे जुड़ चुके हैं वीडियो को लाइक करते जाइएगा, बिल्कुल जो लाइक करेगा उसी के पास नोटिफिकेशन भेजा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। किस बौद्ध संत और चीन से भारत आए तीर्थयात्रियों ने बौद्ध धर्म की पवित्र रचनाओं और अनुवाद संस्कृत में चीनी भाषा में किया है? Which Buddhist saint and pilgrim from China translate the sacred work of Buddhism from Sanskrit into Chinese, ठीक है। किस बौद्ध संत और चीन से भारत आए तीर्थयात्रियों ने बौद्ध धर्म की पवित्र रचनाओं का अनुवाद संस्कृत से चीनी भाषा में किया है? तो कौन सा है? आई चिंग। इसका आंसर कौन सा होगा? आई चिंग ने किया है, ठीक है। यह प्रश्न एग्जाम में पूछ सकता है, संभावित प्रश्न है, ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के लिए लाता हूँ, ठीक है। इसका ऑप्शन सी होगा आई चिंग। देखिए अब इसका डिटेल में बताऊंगा, नोट करते चलिएगा, ठीक है, डिटेल में बता रहा हूँ आपको, ठीक है, नोट करते चलिएगा कि आई चिंग यानी 700 से 712 के मध्य, ठीक है, 700 से 712 के मध्य, नोट कर लीजिएगा ना इसको कॉपी में। साथ ही 56 ग्रंथों से चीनी भाषा का अनुवाद किया है। कितने ग्रंथों से? 56 ग्रंथों से। अगर ऑप्शन में अगर छप ग्रंथ ग्रंथ के बारे में पूछा जाए तो आप बताएंगे 56 ग्रंथ, ठीक है, 56 ग्रंथों से भाषा का अनुवाद किया गया है, नोट कर लीजिएगा कॉपी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से किस विदेशी यात्री ने तक देश के ब्राह्मण स्वयं खेती करते थे कहा है, किसने कहा है? तो इसका आंसर ऑप्शन ए होगा ह्वेनसांग। ठीक है, ह्वेनसांग किसके शासनकाल में आया था? तो आप बताएंगे ह्वेनसांग किसके शासनकाल में आया था। नोट कर लीजिएगा इसको कि ह्वेनसांग हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था भारत में। ठीक है, भारत में ह्वेनसांग किसके शासनकाल में आया था? हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। ओके, नोट कीजिएगा ना कॉपी में। जितने भी अभी टॉपिक में क्वेश्चन बताया हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिएगा। एक बार में आपको याद नहीं होता तो दोबारा वीडियो को देख लेना, ठीक है। ओके, चलिए तब तक मैं लिंक शेयर कर देता हूँ ग्रुप में, टेलीग्राम में भी शेयर कर दूंगा, ठीक है। जो बच्चे नहीं देख पाए हैं बाद में देख सकते हैं। साथ में यह प्रश्न पूछ सकता है कि ह्वेनसांग कहाँ की यात्रा की थी, तो आप बताएंगे भारत की यात्रा की थी, ठीक है। ह्वेनसांग भारत की यात्रा की थी। ओके, तो इसका आंसर ए होगा ह्वेनसांग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान से आपको प्रश्न पूछ सकता है, यानी कि छात्रावास अधीक्षक, सब इंस्पेक्टर में कहीं भी से आपको सामान्य ज्ञान से प्रश्न पूछ सकता है, तो इसको नोट करते चलिएगा। सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? ठीक है, what is an instrument that measure the intensity of the sun rays called, यानी कि सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है जल्दी बताइए। ऑप्शन ए है एक्ट्रोमीटर, ऑप्शन बी है क्रेस्कोग्राफ, ऑप्शन सी है एक्टियोमीटर, ऑप्शन डी बैरोमीटर। ठीक है, जो सूर्य की किरणों को तीव्रता से मापने वाला जो उपकरण होता है एक्टियोमीटर होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, एक्टियोमीटर। ओके, एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न पूछा जाता है, तो बिल्कुल वीडियो को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा और जितने बच्चे हैं वीडियो को लाइक करते जाइएगा। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाएगा। चलिए इसका आंसर क्या होगा जल्दी बताइए। कैमरे में किस प्रकार का लेंस का उपयोग किया जाता है? जो कैमरा होता है ना, फोटो खींचते हैं, उसको किस प्रकार के लेंस का उपयोग किया जाता है? जैसे आप, जैसे कि आपके पास मोबाइल है, ठीक है, उसी प्रकार कैमरा होता है, तो कैमरा से आप किस प्रकार का लेंस का उपयोग करते हैं बताइए। What type of lens in use in a camera, ठीक है, तो इसका ऑप्शन ए उत्तल लेंस, ऑप्शन बी अवतल लेंस, ऑप्शन सी वर्तुलाकार, ऑप्शन डी समान मोटाई का। ठीक है, तो चलिए बताइए इसका आंसर कौन सा होगा। कैमरे में किस प्रकार के, ठीक है, कैमरे में किस प्रकार के लेंस का उपयोग किया जाता है? हाँ, बहुत लोगों का आंसर ए आ रहा है, ठीक है, उत्तल लेंस, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। जो कैमरे में, हाँ बिल्कुल उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है ना। देखिए उत्तल लेंस इस प्रकार का दिखाई देता है, एक, एक मिनट ना, ये एक उत्तल लेंस है, ठीक है। देखिए ये सामने में जो दिखाई दे रहा है ना उत्तल लेंस करके, कैमरा लेंस, ठीक है। ऑनलाइन क्लास के लिए, हाँ ऑनलाइन क्लास के लिए हमारे चैनल पर जुड़ जाइएगा, डेली क्लासेस कराया जा रहा है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट करते जाइएगा। ग्रेट आर्टिजियन बेसिन किस देश में अवस्थित है? In which country is the great artesian basin locate, ठीक है। इसका आंसर कौन सा होगा जल्दी बताइए। ऑप्शन ए है यूएसए, ऑप्शन बी है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन सी है रूस, ऑप्शन डी है ब्राजील। कौन सा आएगा इसका आंसर जल्दी बताइए। ग्रेट आर्टिजियन बेसिन किस देश में अवस्थित है? ग्रेट आर्टिजियन बेसिन किस देश में अवस्थित है जल्दी बताइए, ठीक है। देखिए छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान प्लस भारत का सामान्य ज्ञान दोनों क्लासेस चल रही है ना, एक साथ मिक्सिंग क्लासेस है, वहाँ से आपके प्रश्न बन सकते हैं, ठीक है। चलिए इसका आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। इसका आंसर कौन सा होगा? ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। डिटेल देखेंगे ना इसका, चलिए देखिए डिटेल देखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये वाला। देखिए ऑस्ट्रेलिया में स्थित ग्रेट आर्टिसियन बेसिन जीएबी दुनिया का सबसे बड़ा और गहरा आर्टिसियन बेसिन है, ठीक है, जो सत्रह सत्रह करोड़ वर्ग किलोमीटर, ठीक है, सत्रह करोड़ वर्ग किलोमीटर। साथ ही देखिए यहाँ पर छियासठ लाख वर्ग मील से अधिक है। मातिव तापमान की बात करें तो तीस से सौ डिग्री सेल्सियस, ठीक है, और छियासी से दो सौ बारह डिग्री फ़ारेनहाइट। और बेसिन की बात करें तो अधिकांश अंतर्देशीय ऑस्ट्रेलिया के मध्यम ताज़ा पानी का एकमात्र स्रोत प्रदान करता है, यानी कि आप, हाँ ऑस्ट्रेलिया होगा, ठीक है ना, इसका आंसर आप ऑस्ट्रेलिया होगा। और ये डिटेल है, यहाँ से आपके प्रश्न बन सकते हैं, तो इसको नोट करते चलिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाँ विज्ञान से प्रश्न है, ठीक है। कठोर जल साबुन के साथ पर्याप्त झाग उत्पन्न नहीं करता क्योंकि, चलिए इसका आंसर क्या आएगा, जो कठोर जल है साबुन के साथ पर्याप्त झाग यानी कि उत्पन्न नहीं करता, यानी कि hard water does not produce enough lather with soap because, because मतलब क्योंकि कठोर जल साबुन के साथ पर्याप्त झाग उत्पन्न नहीं करता, कारण बताना है ना, तो इसका ऑप्शन ए होगा, इनमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के विलेय लवण होते हैं। इसका आंसर ए होगा, कैल्शियम और मैग्नीशियम के विलेय लवण होते हैं। नोट कर लीजिएगा ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल हाँ बिल्कुल आएगा ना प्रश्न में, बिल्कुल आ सकता है। चलिए इसका आंसर बताइए, बहुत लोगों का आंसर आ गया है ना। देखिए नहीं भारी जल नहीं होगा ना, भारी जल कहाँ से होगा इसमें, नल का पानी कुछ भी बोल देते हैं। आश्रित जल, अरे भाई वर्षा जल होगा ना, जल का विशुद्ध रूप क्या है, वर्षा जल है, आशुद्ध जल कहाँ से आ जाएगा इसमें।
आश्वित जल है ना वो, डी ऑप्शन, लेकिन ऑप्शन ए होगा वर्षा जल। Pure form of water is, यानी कि जल का विशुद्ध रूप पूछा गया है, जल का विशुद्ध रूप पूछा गया है तो इसका आंसर ए होगा ना वर्षा जल। देखिए जल का जो पीएच मान होता है सात होता है, ठीक है, नोट कीजिएगा, जल का पीएच मान सात होता है और साथ ही शुद्ध जल का पृथ्वी में दो दशमलव बयालीस, ठीक है, दो दशमलव बयालीस प्रतिशत होता है, ठीक है। शुद्ध जल का जो पीएच मान होता है पृथ्वी पर दो दशमलव बयालीस होता है। लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, तेरहवां प्रश्न है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए इसका आंसर बताइए। कठोर जल साबुन के साथ पर्याप्त झाग उत्पन्न नहीं करता, क्यों नहीं करता, इसका कारण मैं बता दिया हूँ। देखिए इनमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के विलेय लवण होते हैं ना, डिटेल देखेंगे, ठीक है, एक बार देखिएगा डिटेल इसका जो अभी मैं बताया हूँ। बाइकार्बोनेट प्लस कार्बोनेट अवस्थित उपस्थित होते हैं, ठीक है, विवरण देख लीजिएगा, नोट कर। अस्थायी कठोरता आती है, ठीक है, क्या आती है, अस्थायी कठोरता आती है। देखिए अब अस्थायी कठोरता क्या है, टेम्पररी ऑफ हार्डनेस, ठीक है, इसको ध्यान से समझिएगा। अस्थायी कठोरता जल में कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के हाइड्रोजन कार्बोनेट की उपस्थिति में, साथ ही यह कारण होती है कि इसे उबाल कर दूर किया जा सकता है, स्थायी कठोरता यानी कि हाँ बिल्कुल स्थायी कठोरता जल में विलेयशीय कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के क्लोराइड तथा सल्फेट के रूप में घुले होने के रहने के कारण यह उबालने से दूर नहीं किया जा सकता, ठीक है। यह अस्थायी कठोरता के बारे में आपको बता दिया हूँ। देखिए जो प्रश्न आपको बताया था ये वाला, एक मिनट ना, कठोर जल साबुन के साथ पर्याप्त झाग उत्पन्न नहीं करता क्योंकि इनमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के विलेय लवण होते हैं ना, तो यहाँ पर मैं आपको बता दिया हूँ। और जल का जो विशुद्ध रूप है वर्षा जल, ठीक है, तो नोट कर लीजिएगा इसको, ठीक है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आपका, इसका लास्ट क्वेश्चन है, देखिए एक मिनट ना, मानव शरीर के किस भाग में पायरिया रोग लगता है, मानव शरीर के किस भाग में पायरिया रोग लगता है, ठीक है। In which part of the human body pyorrhoea disease, यानी कि बीमारी से संबंधित क्वेश्चन है। तो इसका ऑप्शन ए दांत और मसूड़ा, ऑप्शन बी फुसफुस, ऑप्शन सी क्षुद्रास, ऑप्शन डी बृहदांत। ये तीनों आंसर गलत है, ठीक है। ऑप्शन ए होगा दांत और मसूड़ा, जो कि मानव शरीर के दांत और मसूड़ा में पायरिया रोग लगता है, ठीक है। देखिए इसका नोट आप याद कर लीजिएगा, ठीक है, एक मिनट, इसका नोट याद कर लीजिएगा, ठीक है। इसका विवरण है आपका, देखिए यहाँ पर दांत पीले पड़ जाते हैं पहला, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। उसके बाद मसूड़ों से खून निकलने लगता है, ठीक है। उसके बाद बदबू भी आती है, यानी कि ये तीनों आंसर है। यानी कि देखिए जो पायरिया रोग होता है इन्हीं के कारण से होता है, ठीक है। जो लोग CGVYAPAM, ADO, hostel warden, अमीन पटवारी की एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो बिल्कुल वीडियो को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। लेटेस्ट टाइम पर लेटेस्ट वीडियो अपलोड कर दी जाती है। और साथ ही दोपहर बारह बजे छात्रावास अधीक्षक की क्लास, शाम पाँच बजे करंट अफेयर और साढ़े नौ बजे अमीन पटवारी और सब इंस्पेक्टर की क्लास लगती है। तो डेली आप क्लास देखने के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा और साथ ही वीडियो को लाइक कीजिएगा। जो लाइक करेगा उसी को नोटिफिकेशन भेजा जाएगा और जो सब्सक्राइब करेगा वही कमेंट कर सकता है, ठीक है। आज के लिए इतना ही, चलिए दोस्तों बाय बाय।